बीमार पड़ने पर डॉक्टर के द्वारा हमें दवा दी जाती है। दवा की पर्ची तैयार करते समय डॉक्टर के द्वारा सबसे पहले मरीज का नाम और उम्र पूछी जाती है। मरीज के लिए तो यह साधारण बात है, पर डॉक्टर के लिए यह बेहद महत्वपूर्ण जानकारी है, क्योंकि मरीज का उम्र जानकर ही डॉक्टर साहब को सही सही अनुमान हो पाता है कि मरीज को दवा की खुराक, जिसे अंग्रेजी में डोज कहा जाता है, कितनी देनी है, किस प्रकार की देनी है और कब कब देनी है। एक ही प्रकार की बीमारी के लिए दवा की खुराक उम्र के साथ बदलती है, जिसके कारण नवजात बच्चे की दवा की खुराक अलग होती है, एक छोटे बच्चे की दवा की खुराक एक वयस्क से अलग होती है और एक बूढ़े व्यक्ति की दवा एक नौजवान व्यक्ति से अलग होती है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ posology के बारे में, जो विज्ञान का ऐसा भाग है जो हमें अलग-अलग उम्र के लिए दवाइयों का खुराक तैयार करने हेतु बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करता है। यह Pharmaceutics-II का एक बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक है और इसे जुड़े चार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आज आपको कराऊंगा, जो कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अपने चैनल Pharmacy Gyan को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, ताकि फार्मेसी एजुकेशन से जुड़ी हर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जानकारी आपके पास सबसे पहले पहुंचे। चलिए शुरुआत करते हैं posology के डेफिनेशन से, उसके बाद जानेंगे डोज के बारे में। posology मेडिकल साइंस की वह शाखा है जो यह बताता है कि किसी मरीज पर किसी दवा का स्पेसिफिक फार्माकोलॉजिकल एक्शन प्रोड्यूस करने के लिए ड्रग्स के कितने डोज की जरूरत है। यहाँ पोसेस का मतलब है कितना और लोजिस का मतलब है विज्ञान। आइए अब जानते हैं डोज के बारे में। The dose is defined as quantity of drug which is enough but not too much to produce a specific pharmacological action. Dose को ड्रग्स की क्वांटिटी से define किया जाता है, लेकिन यह जरूरी नहीं कि ड्रग्स के डोज से उस ड्रग्स का फार्माकोलॉजिकल एक्शन प्रोड्यूस हो। जैसे एक वयस्क मरीज को अगर 500 mg paracetamol की जरूरत है, लेकिन उसे उस ड्रग्स की डोज 5 mg ही लिया तो उस मरीज को उस ड्रग्स का एक्शन नहीं प्राप्त होगा। वहीं दूसरी ओर अगर मरीज को दवा की डोज सुबह और शाम लेना है और वह सिर्फ सुबह ही दवा लेता है और शाम को लेना भूल जाता है, तो ऐसा होने पर मरीज को उस दवा का फार्माकोलॉजिकल एक्शन प्राप्त नहीं होगा। इसीलिए किसी भी दवा का फार्माकोलॉजिकल एक्शन उसके सही डोज से ही प्राप्त किया जा सकता है। आइए अब बात करते हैं उन फैक्टर्स के बारे में जो डोज और ड्रग्स के एक्शन को प्रभावित करते हैं। ड्रग्स के डोज को प्रभावित करने वाले फैक्टर इस प्रकार हैं। पहला एज, दूसरा सेक्स या जेंडर, तीसरा बॉडी वेट, चौथा रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, पांचवा टाइप ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, छठा प्रेजेंस ऑफ डिजीजेस, सातवां जेनेटिक फैक्टर, आठवां इन्वायरमेंटल फैक्टर, नौवां एक्वायर्ड टॉलरेंस, दसवां आइडियोसिनिक्रेसी, ग्यारहवां रेट ऑफ एलिमिनेशन, बारहवां सिनर्जिज्म, तेरहवां एंटागोनिज्म, चौदहवां डिपेंडेंस और पंद्रहवां टेकीफाइलेक्सिस। आइए अब हर फैक्टर को डिस्क्राइब करते हैं। शुरुआत करते हैं एज से। एज प्रायः बच्चों और बूढ़ों को एडल्ट की अपेक्षा ड्रग्स के स्मॉल डोज की जरूरत पड़ती है। एज का संबंध मेटाबॉलिज्म की कैपेसिटी और एक्सक्रीटिंग से है। मेटाबॉलिज्म का अर्थ है ड्रग्स का टूटना और एक्सक्रीशन का मतलब है ड्रग्स का शरीर से वेस्ट प्रोडक्ट के साथ बाहर आ जाना। दूसरा है बॉडी वेट। ज़्यादा वेट वाले व्यक्ति को कम वेट वाले व्यक्ति के मुकाबले ज़्यादा डोज की जरूरत पड़ती है। एक अडल्ट के लिए 70 केजी का वेट ड्रग्स के डोज कैलकुलेशन के लिए नॉर्मल माना जाता है। इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि व्यक्ति के वजन के अनुसार दवाइयों का डोज बदलता है। अब बात करते हैं तीसरे फैक्टर सेक्स अथवा जेंडर के बारे में। आमतौर पर फीमेल एडल्ट को मेल एडल्ट के मुकाबले छोटे डोज की जरूरत पड़ती है क्योंकि उनमें फैट ज़्यादा मौजूद होता है। उसके बाद बात करते हैं रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन की। ड्रग्स को बॉडी में सोखने की क्षमता इस बात पर निर्भर करती है कि ड्रग्स को लेने का तरीका यानी रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन किस प्रकार का है। जैसे आईवी डोज का एब्जॉर्प्शन रेट यानी सोखने की क्षमता सबसे ज़्यादा होती है, उसके बाद आईएम डोज, उसके बाद एससी डोज और सबसे कम ड्रग्स का एब्जॉर्प्शन ओरल डोज में होता है। उसके बाद बात आती है टाइम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन की। अगर ड्रग्स खाली पेट लिया गया तो इसका एब्जॉर्प्शन बहुत अच्छा होता है, पर इससे पेट में गैस बनने लगेगी यानी जीआईटी इरिटेशन हो सकती है। अगर ड्रग्स खाना खाने के बाद लिया जाए तो एब्जॉर्प्शन कम होगा पर कोई जीआईटी इरिटेशन नहीं होगी। उसके बाद बात आती है प्रेजेंस ऑफ डिजीज के बारे में। अगर मरीज डायरिया से पीड़ित है तो कुछ ड्रग ऐसे हैं जिनका एब्जॉर्प्शन कम होता है। उसके बाद बात आती है जेनेटिक फैक्टर की। कुछ एंजाइम की कमी से हेरिडिटी डिसऑर्डर आ जाती है, जैसे कि डायबिटीज मिलिटिस। ठीक उसी प्रकार हमें अपने माता-पिता से कुछ ड्रग्स एलर्जी भी प्राप्त होती है, जैसे सल्फा एलर्जी और पेनिसिलिन एलर्जी। उसके बाद बात आती है इन्वायरमेंटल फैक्टर की। ड्रग्स के डोज दिन और रात एक्शन के हिसाब से साइकोलॉजिकल रूप से अलग-अलग होती है, जैसे फिनोबार्बिटोन जिसे कि बार्बिचुरेट भी कहते हैं। इस ड्रग्स का डोज दिन में सोने के लिए वक्त ज़्यादा होता है, जबकि रात के वक्त इस ड्रग्स का डोज कम होता है। उसके बाद बात होती है एक्वायर्ड टॉलरेंस की।
It means a large quantity of drug is required in order to obtain a desired effect on a drug. For example, morphine, heroin produce a tolerance. इसका मतलब यह है कि कभी-कभी ड्रग्स की लार्जर क्वांटिटी की ज़रूरत होती है। ऐसा तब जब लगातार इस ड्रग्स की ज़रूरत पड़ रही है, खासकर इमरजेंसी के केस में जब पेशेंट का रिस्पॉन्स लगातार गिर रहा है, तब उसके रिस्पॉन्स को कांस्टेंट बनाए रखने के लिए ड्रग्स के डोज को टॉलरेंस लेवल तक इंक्रीज किया जाता है। टॉलरेंस लेवल का मतलब है टॉक्सिक लेवल से थोड़ा कम। यह बहुत खतरनाक स्थिति है, इसीलिए इसका उपयोग किसी एक्सपीरियंस डॉक्टर के द्वारा ही किया जाता है। उसके बाद बात आती है आइडियोसिंक्रेसी की। It is an abnormal or unusual response given by drug. For example, in some person morphine causes asthma. Drugs का डोज देने पर पेशेंट जब एबनॉर्मल और अनयूजुअल रिस्पॉन्स करने लगे तो उसे आइडियोसिन आइडियोसिंक्रेसी फैक्टर कहा जाता है। उदाहरण के लिए कुछ लोगों में मॉर्फिन के प्रयोग से अस्थमा की समस्या हो जाती है। उसके बाद बात आती है रेट ऑफ एलिमिनेशन की, जिसे कम्युलेशन भी कहा जाता है। कम्युलेशन का cumulation means accumulation of drug in the body due to slow excretion causing toxicity. For example digitalis, chloramphenicol. Jin patient की बॉडी से एक्सक्रीशन यानी वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकालने का प्रोसेस स्लो होता है, उनके बॉडी में ड्रग्स टॉक्सिसिटी पैदा करने लगती है। इसीलिए ड्रग्स का डोज तैयार देते समय इसका विशेष ध्यान रखना चाहिए कि मरीज का कहीं एक्सक्रीशन सिस्टम खराब तो नहीं है, नहीं तो उसके शरीर में इसी ड्रग्स के कारण जहर बनने लगेगा। उसके बाद अगली फैक्टर की बात आती है जो है synergism. The simultaneous administration of two or more drug may result in increase of action. This phenomenon is known as synergism. For example, aspirin, phenacetin and caffeine as a analgesic. तो इसका मतलब ये हुआ कि एक साथ दो ड्रग्स का डोज लेने से उनके एक्शन बढ़ जाते हैं या एक ड्रग का एक्शन होता है दूसरे ड्रग का एक्शन नहीं हो पाता है। इस घटना को सिनर्जिज्म कहते हैं। इसीलिए सलाह दी जाती है कि अगर दो दवा का डोज लेना हो तो दोनों के बीच कुछ मिनटों का गैप होना चाहिए। उसके बाद हमारा नेक्स्ट फैक्टर है antagonism. The opposite action of two drug on the same physiological system is called antagonism. For example morphine and naloxone. इसका मतलब यह है कि जब दो ड्रग सेम फिजियोलॉजिकल सिस्टम पर अपोजिट एक्शन प्रोड्यूस करे तो इसे एंटागोनिज्म कहा जाता है, जैसे मॉर्फिन और नैलोजोम जोन। उसके बाद बात आती है tachyphylaxis. Repeated administration of drug with short intervals of time decreases pharmacological response progressively. This known as tachyphylaxis. For example, ephedrine in treatment of bronchial asthma.
इसका मतलब यह है कि छोटे इंटरवल पर लगातार ड्रग्स लेने से ड्रग्स का फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स धीरे धीरे कम हो जाता है, इसे टेकीफाइलेसिस कहते हैं। तो ये जानकारी थी posology के बारे में, जिसे मैंने काफ़ी बारीकी से और हर एक पॉइंट को एक्सप्लेन किया। आपका एक लाइक जरूर हमारा मोटिवेशन को और बढ़ाएगा और हमें और मेहनत करने के लिए प्रेरणा देगा। इसीलिए इस वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों को शेयर करें और अपना सुझाव कमेंट में देना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।